यह देखिए यहां पर मैंने 18 फंदे लिए हैं 16 फंदे 8 के multiple से लिए हैं दो बारा तट फंदे लिए हैं तो 16 फंदे प्लस दो फंदे एक फंदा उल्टा बुनेंगे धागा पीछे तीन फंदे लेफ्ट टू राइट इस तरफ को टिस्ट करेंगे पीछे का फंदा फ्रंट लूप से आगे लाएंगे आगे वाले दो फंदे बैक लूप से पीछे लेकर जाएंगे अब एक फंदा सीधा बुनेंगे आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे दो बार जाए डालेंगे एक दो तीन फंदे राइट टू लेफ्ट इस तरफ को टिस्ट करेंगे पीछे के दो फंदे बैक लूप से आगे लाएंगे आगे वाला एक फंदा फ्रंट लूप से पीछे लेक कर जाएंगे और बैक लूप से बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा ये देखिए हमारे एक पैटरन कंप्लीट हो गया है इसमें हमने एक फंदा उल्टा बुना तीन फंदे लेफ टू राट इसके एक सीधा बुना दो फंदों का एक फंदा फिर दो बार जाई डाली तीन फंदे राइट उल्ट इसके बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा एक फंदा सीधा एक उल्टा बुना ये आट फंदों क आगे की साइट से दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, दो बार जाए डालेंगे, एक, दो, तीन फंदे राइट उला ट्विस्ट करेंगे, ट्विस्ट उलेफ्ट, पीछे के दो फंदे बैक लूप से आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा फ्रंट लूप से पीछे ले में a stitch सीधा बुन लेंगे पहली row complete हो गई है दूसरी row wrong side a stitch slip करेंगे repeat pattern start करेंगे एक फंदा सीधा 6 फंदे उल्टे एक दो ये दो जारी डारी थी इनको भी उल्टा ही बुनेंगे देखे एक बार इस तरह से उल्टा बुनेंगे तीन एक बार इस तरह से उल्टा बुनेंगे चार पांच छे एक फंदा सीधा ये देखे यहां पर हमने एक फंदा सीधा बुना 6 फंदे उल्टे 1 एक फंदा सीधा, फिर से एक फंदा सीधा, छे फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, एक फंदा सीधा, एस्टिच, उल्टा, तीसरी रो, सीधी साइन, एस्टिच, स्लिप करेंगे, रपीट पैटन स्टार्ट करेंगे, एक फंदा, उल्टा, छे फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, एक फंदा, उल्टा, ये देखिए, यहाँ पर हमने एक फंदा उल्टा बुना, छे फंदे सीधे, एक फ एक फंदा उल्टा, छे फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, एक फंदा उल्टा, एस्टिच सीधा, तीसरी रह कम्प्लीट हो गई है, चौत्ती रह, रॉंग साइड, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, छे फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, एक फंदा सीधा, यह देखे, यहाँ पर हमने एक फंदा सीधा बुना, छे फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर से, एक फंदा सीधा, छे फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, एक फंदा सीधा, एस्टिच उल्टा भुनेंगे, पांच वी रों सीधी साइड, एस्टिच स्लिप करेंगे, धागा आगे, रपीट पैटन स्टाट करेंगे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे राइट उल्ट इस तरह को टिस्ट करेंगे, पीछे का एक फंदा आ आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा फ्रंट लूप से पीछे लेकर जाएंगे, अब एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक सीधा, सेंटर के दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे लेट टू राइट, इस तरको टेस्ट करेंगे, पीछे का एक फंदा फ्रंट लूप से आ आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे, अब एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक उल्टा, एक फंदा उल्टा, यह देखें, यहाँ पर हमने एक फंदा उल्टा बुना, दो फंदे राइट टू लेफ्ट इसके एक उल्टा बुना एक सीधा, सेंटर एक फंदा उल्टा बुनेंगे एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा, दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे left to right, twist करेंगे twist to right, एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक उल्टा, एक फंदा उल्टा, एस्ट इस सीधा बुनेंगे, पांचनी रह कम्प्लेट हो गई है, छटी रह है रॉंग साइन, सीधे फंदे सीधे, उल्टे फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे, एक, दो यह देखिए, यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे बुने, चार फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, दो फंदे सीधे, एक, दो as stitch उल्टा साथ मी रहा है सीधी साइड है as stitch इसलिप करेंगे धागा आगे repeat pattern start करेंगे दो फंदे उल्टे एक दो धागा आगे ही रखेंगे दो फंदे right to left इस तरव को test करेंगे पीछे का एक फंदा आगे लाएंगे back loop से आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे, अब एक फंदा उल्टा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे left to right इस तरफ को टिस करेंगे, पीछे का एक फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे, अब एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा उल्टा, दो दो फंदे उल्टे एक दो यह देखिए यहां पर हमने दो फंदे उल्टे बुने दो फंदे राइट टु लेट इसके एक उल्टा बुना एक सीधा दो फंदे लेट इसके सीधा बुना एक उल्टा दो फंदे उल्टे फिर से पैटन को रिपीट करेंगे दो फंदे उल्टे एक, दो, दो फंदे राइट to left ट्विस्ट करेंगे, twist to left, एक पंदा, उल्टा, एक सीधा, दो फंदे लेट to right, ट्विस्ट करेंगे, twist to right, और एक पंदा सीधा, एक उल्टा, दो पंदे उल्टे, एक, दो, एस्टिस सीधा बुनेंगे साथ मी रौ कम्प्लीट हो गई है आठ मी रौ है और रॉंग साइन है एस्टिस स्लिप करेंगे तीन फंदे सीधे एक, दो, तीन धागा आगे लाएंगे दो उल्टे फंदे हैं लेट तू राइट इस तरफ को टिस्ट करेंगे पीछे का एक फंदा फ्रंट लूप से आगे लाएंगे आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे दोनो फंदे उल्टे एक, दो, तीन फंदे सीधे एक, दो, तीन यह देखे यहाँ पर हमने तीन फंदे सीधे बुने दौफंदे Left to Right उसके है ओर उलते बुने तीन फंदे सीधे, फिर से तीन फंदे सीधे, एक दो तीन ठागा आगे, दो पंदे Left to Right उसस करेंगे, टो जिस्ट removed पीछे का एक फंदा आगे लाएंगे आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे दोनों फंदे उल्टे एक दो तीन फंदे सीधे एक तो तीन एस्टिच उल्टा बुनेंगे तो दिखिए आठमी राव कम्प्लीट हो गई है और हमारा पैटन भी कम्प्लीट हो गया है तो आगे की साइड से इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से इस तरह से दिखता है तो बहुत ही सुन्दर सा पैटन है फिर से हम इसे first row से start करेंगे और ऐसे ही बार-बार इसकी one two eight row repeat करते जाएंगे और ये पैटन बनकर इस तरह से दिखने लगेगा इसे आप किसी भी project में डाल सकते हैं ladies कार्डगर में, ladies jacket में chance of setter, full setter में बच्चों के setter में apply कर सकते हैं तो fan, आप भी से बनाएए और हमें एक मेंट section में जाकर बताएए कि आपको हमारे patterns कैसे लगे अगर आपको हमारे patterns अच्छे लगे तो हमारे channel को like करना family friends के साथ share करना और channel को subscribe करना मत भूलें तो फिर से हाज़े होते हैं ऐसे ही और नएने pattern लेकर तब तक के लिए bye bye fan